गया में रात करीब दो बजे अपराधियों ने मुफसिल थाना अंत्रगत गया नमादा रोड परिस्ते सिकहर मोड के पास तीन दुकानों के शटर और छट तोड़ कर दुकानों में घुसे और चोरी की घटना को अंजाम दिया बताया जा रहा है कि सिकहर मोड पर इसे सीमेंट और छट के दुकान उमा महसवर ट्रेडर सिंग ट्रेडर और आर के अर्थ मोवर से नगदी सहीत लाखों का सामान चोरों ने चुरा लिया है उमा महस्वा ट्रेडर्स के मालिक अन्रुद सिंग जब अपने दुकान को करीब 8 बजे खोलने आये तो उन्होंने अपने दुकान के शटर का ताला टूटा हुआ पाया जब वो दुकान के अंदर गय तो उन्होंने देखा कि उनके कैस काउंटर भी टूटा हुआ है जैसे ही इस बात की खबर आसपास के दुकानदारों को हुई तो उन्होंने भी अपने अपने दुकानों को देखना शुरू कर दिया तब पता चला कि सिंग ट्रेडर्स से भी करीब 10,000 रुपे चुरा लिए गये हैं वहीं आरके अर्थ मुवर्थ से भी चोरों ने दुकान की छट तोड़ कर करीब 40,000 नगदी सहित लाखों का सामान चुरा कर ले गये हैं सभी दुकानदारों ने इस घटना की जानकारी पंचायत के मुख्या और मुफसिल थाना को दिया थाना को सूचना मिलते ही अविलंब थाना की गारी घटना असल पर पहुंची और निरिक्षण किया दुकानदारों के लिखी तावेदन और CCTV फूटेज के आधार पर पुलिस चोरों की तलासी में जुट गई है सच ऑनौन आदमी पर है अब हमलोग पूराग में यह पृठ्य कैमरा का हड़ यच भी ले गया है साथ में कंचन चार लग रुपया कैस था दुकान में हो ले गया कैसी ले गया समान कुछ नहीं लेगा जा मेरे बंगल वाला दुखान में भी चोरी हुआ हुआ है CCTV भी आया हुआ है अब इस सुबा सुबा हमको पता हुए अनुद बाबू जो ओमा ट्रेडर्स के मालिक है वो फोन किये कि भाई इस प्रकार का हमारे दुकान में चोरी हो गया तो हम अपना घर से पुरांत आये यहां पर कि परसासन को हमने फोन किया हुआ है अपना देखें हार्डिस बज़रा जो भी कैमरागा था और कैस्स कोंटन बज़रा सब थोड़ा हुआ है जो भी कैस्स होगा इंसा उसब नहीं है यहां पर फोड़े ही देर में दस मिनेट बाद पता चलता है उदर यहां से चाल दुकान आगे तो आपनीया बोला कि मेरे दुकान में भी त कि दुकान के अंदर पर्वेश किया है कि हमारे कॉंटर से सारा कैस लगवार जीन का पूरा सेल था 25-30,000 रुपया बोल देके गया और तीछे से ही चरकट को थोड़ के अंदर को पर्वेश किया है और इसके सब्सक्ता हम आनको खाना को जाका है भी देंगे समान कितने का गया है समान लगवा एक लाख रुपया का भी चोड़ी कर दो